नमसर्वेभ्याह, वियोमसम्सकत पाठशालायाह, लगुसिद्धान्त कवमुदी द्वितीय भागे, अध्य हलन्त पुल्लिंग प्रकरणस्य आरंभाह, ये नाक्षर समामनायम अधिगम्य महेश्वरात कृच्नम्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमाह, मक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतंजलिं पाणिनिं सूत्रकारंच प्रणतोस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीम देवीम शुद्धां गुण्यांकरों म्यहं, पाणिनीय प्रवेशाय लगुसिद्धान्त कवमुदीम, अस्य वर्गस्य प्रथम भागे शट्भिही अध्यायेही अस्माभिही लगुसिद्धान्त कवमुद्ध्याह अजन्त पुलिंग स्त्रीलिंग नपुम्सकलिंग प्रकरणानि अधीतानि इदानीम वयम हलंत शब्द प्रकरणे पदम निविश्य, हलंत शब्दानां रूपसिध्धिही सूत्र प्रकारेन कथम भवत्ती इती ज्याटुम उच्चुकाह स्माह तत्र लगुसिद्धान्त कवमुद्ध्यां पुनह प्रकरणत्रयम विध्यते हलंतेशु, हलंत पुलिंगाह, हलंत स्त्रीलिंगा अपुमसकलिंगाह, इती, वस्तुतह, हलंत शब्देशु, लिंग विशिष्टानी कार्यानि अत्यन्तम न्यूनानी एव, वतह, अत्रापी, प्रायेना यानी यानी सुत्रानी अध्येतव्यानी तानी पुलिंग प्रकरणे एव, अधीई अंते, समान रीत्या पुम्सकलिंगे भवती, कानिचन विशिष्टानि कार्यानितु भवन्ति. अट हादो विदानीम अस्मिन सप्तमाध्याये हलंत पुल्लिंग प्रकरणस्य आरंभंकुर्मह, तत्र हयवरट लण्यमंगननम इत्येवं क्रमेन, अंत्य वरणम आश्रित्य, शब्दाह, विव्र अलियंते लगुसिद्धान्त काउमुध्यान। अट हादो तत्र हकारांताह, शब्दाह, भवन्ति, तेशो हकारांतेशु केचन प्रकाराह संति, सब्तमाध्यायस्य प्रथम पाठे हकारांत सामान्य शब्दह, लिह इति शब्दह, तस्य सिद्धिही, कथम इति वयं जान शब्दस्य व्युत्पत्यम यदा वयम पश्या महा लिहा आश्वाधने इती धातु हुस्तु। लिख इत्यर्थे एव अयम्धातु हु प्रयज्यते तस्माद्धातो हु क्विप प्रत्ययः क्रियते कर्त्रर्थे तदा लिह इत्यत्र अकारह इत्सम्यकह सहलुप्यते लिह क्विप प्रत्ययस्य अपी सर्वापहारह भवती वयम पूर्वम अपी दृष्टवंता हा ककारह इत्सम्यकह सहलुप्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत लिंगत्र ये पी उपयोक्तुम शक्यम रूपभेदा हातु न भवती अत्र लिंगाश्रेये न अत्रहा लिह इती हकारांता हा शब्दहा केवलं लिह इत्यपी भवती एवमेव तत्रह मधु लिह मधु लेधी मधु पिबती अत्रमास्वादयती इत्यर्थे प्रसिध्धाहा शब्दहा मधु लिट इत्युक्ते भरमारहा हनी भी इत्यर्थाहा एवमेव पयोलिट पयाहा लेधी पयाहा नाम क्षीरम क्षीरम लेधी इत्यर्थे बिडालहा पयोलिट इती वक्तुम शक्यते एवमेव समस्त पदानी बहूनी निर्मातुम शक्यंते तानी सर्वाणियपी हकारांतानी भवंती तरही रूपम कथं भवती इतियदा पश्यामह तत्रमुख्यम सूत्रमस्ती होडह अष्टमाध्याये द्वितीयपादे एकत्रिम्षम इदम सूत्रम। इदम स्मर्तव्यम यथा हल संधिशु अस्माभिही दृष्टम हल वर्णानाम विकार संबध्धानी बहूनी सूत्रानी त्रिपाध्याम एव भवंती अत्रापि अष्टमाध्यायस्य द्वितीयपादे तृतीयपादे चतुर्थबादे एवं त्रिपाध्याम बहूनी सू अतहा यथा हल संथी प्रकरणे तथा हलंत प्रकरणे पी सूत्र क्रम विशये असमाभिही ध्यानम दातव्यम भवती हाहा धाहा पदध्वयमे भस्ति सूत्र तत्र हाहा यती शस्ठ्यन्तम ह इती वरनहा तत्रशस्ठी विभगतो उस्प्रत्य एहा हस एति भवती रुत्वेविसर्गेक्रते हहा एति शष्ठ्यंतम भवती, धाह एति तु प्रथमांतम अस्ति धा इति उच्चारनार्थाहा अकारहा तत्रयोजिताहा धाकारहा अस्ति धा रामशब्दवत यथा रामहा तता धाहा अत्र पाणिनिय व्याकरणे बहुत्र वर्ण निर्देशे पाणिनिना इयम रीतिही अनुस्रियते कदाचित हलंतत्वेन एव प्रयोगह क्रियते कदाचित्तु उच्चारनार्थाम अकारम सैयोज्य प्रयोगह क्रियते तत्र केवला दर्शनेना हाहाड हाहा इत्युक्ते उभयम प्रथमावा उभयम शष्ठीवा कहा शब्दहा प्रथमान तहस्ती कहा शष्ठ्यन तहस्ती इती वक्तुम नईव शक्यते प्रसंगम आश्रित्य कदाचित वक्तुम शक्यते प्रयोगम आश्रित्य वक्तुम शक्यते व्याख्यानम आश्रित्य वक्तुम शक्यते केवलं सूत्र दर्शनेन अत्र एताद्रिश निर्थेशे का विभक्ति ही इती वक्तुम ना शक्यते अत्र हाह इती शष्ठ्यन्तमस्ती ढहा इती प्रथमांतम। पूर्वतन सूत्राणी संती तत्र जलो जली इत्य तहा जली इती अनुवर्तते सप्तम्यन्तम। पूर्वत्रा सिध्धम इती अधिकारे इदम सूत्रम निविष्टम अस्ति. तरही कह सूत्रार्था हाँ, हस्य धाहस्यात जली पदांते च, विधी सूत्रम अस्ति धत्व विधानम अनेन सूत्रेन क्रियते. कदा भवती हकारस्यड हकारादेशह इती चेत, पदांते हकाराः अस्ति चेत. अग्रे यह कोपी वरणाह भवतू तस्य पेक्षानास्ती पदांते, पदांते हकाराः अस्ति चेत, हकारस्य स्थानेड हकाराः आदेशह भवती. अथवा अपदांते हकारह अस्ति चेत जली परे धकारादेश भवती तत्र जली इती प्रिथक निमित्तमस्ति पदांते इती प्रिथक निमित्तमस्ति पदांते भवेत जल्वर्णस्य परकत्वम अपि भवेत इत्यर्थाहान जली परे हकारस्य धकारादेश भवती इती एकम वाक्यम पदांते हकारस्य धकारादेश भवती इती अपरम वाक्यम अता हा पदांते अग्रे यक्कोपे वरणाह भवतु तत अनापेक्षिय हकारसेड हकारह भवती, पदांतत्वं नास्तिचेत जली परे हकारसेड हकारादेश भवती, इती सूत्रार्थ था हा लिह इती हकारांटाथ प्राति पदिकाथ प्रथमईकवचन विवक्षायां स्वाव्जसमूट इत्चा दिना सूत्रण सु प्रत्यय हा लिह स, सु प्रत्यय ये उकारह इत्चम्य कहा लुप्यते स इत्यस्ति अस्य सकारस्य हल ज्ञाभ्यों दीरगांत सुतिस्य प्रक्तम हल इत्याने लोपः भवती हलंत सब्देश विशिष्य प्रायेन सर्वत्रापी अस्य सूत्रस्य प्रसक्तिह भवती हलंतात अप्रिक्त सकारस्य लोपह अनेन सुत्रेन विधियते अतह लिह इती शिष्यते इदानीम अत्र खोड़ा पदांते यम स्मर्तव्यम सुप्रत्यय लुप्ते लुप्तम प्रत्यय आश्रित्य सुप्तिंगंतम पदम इत्यनेन अस्य पदसम्या भवति लिख इती पूर्वं प्रातिपदिक सम्या आसीट, लिख स इती सुप्रत्यय योजने सुप्तिंगंतं पदं इत्यनेन पदसम्या भवती, सकारे लुपते पी अस्य लिख इत्यस्य पदसम्या भवती, अतहा पदांते विद्यमानस्य हकारस्य होडः इत्यनेन ढखारादेश अत्र धकारस्य जलाम जशोंते, पदान्ते जलाम जशह स्युहु। पदान्ते धकारस्य स्थाने जश्ट्वं भवति, धकारस्य अंतरतमह जश्वर्णह भवति धकारह, अत्र लीड जायते। अत्र वावसाने इत्यनेन विकल्पेन चर्त्वं भवति, चर्त्वे कृते लिट इती रूपम, चर्त्वे अकृते लिड इती रूपम, अतहा लिड लिड इती रूपद्वयं प्रथमा विभक्तव भवति, लिहाव लिहह, यदी अजादि प्रत्ययह अग्रे अस्ती तत्र पड़ सम्या नास्ति लिह अउ लिहाउ लिह अस जस प्रत्ययह लिहस रुत्वे विसर्गे लिहह तत्र कोपी विशेश नास्ति केवलं वर्ण मेलनं भवति लिट लिड लिहाउ लिहहा लिहा लिह भ्याम एती स्थिते तृतियाविभक्तव द्विवचनविवक्षायाम अत्र पुनहा पडसम्या भवति कथम पडसम्या भवति अत्र स्वादिश वसर्वनामस्थाने असर्व नामस्थाने स्वाधिशु परेशु पूर्वं पदसम्यं भवति स्वादिश्वसर्व नामस्थाने यची भम यदी यकारादिही अथवा अजादि प्रत्ययहा तरही अंगस्य भसम्या भवती हलादि प्रत्ययहास्थि चेत स्वादिश्वसर्वनामस्थाने इत्यनेन अंगस्य पडसम्या भवती अतहा अत्रापी पदांतहा हकारास्थि अ पुनह अत्रापी पदान्तत्वा जलाम जशोंते इत्यनेन जश्ट्वेकृते लिड भ्याम इति भवती अत्र चर्त्वं न भवती। किमर्थम वावसाने इत्यनेन अवसाने चर्त्वं विधीयते अत्र अवसानम नास्ति। पदान्तत्वमस्ति अवसानम नास्ति, अवसानम नाम विरामह अवसानम, वर्णानाम अभावह अवसानसम्यकह, जश्ट्वस्य चर्थ्वस्य सहभेदहस्ति, जश्ट्वम पदान्ते भवति, अग्रे अन्ये वर्णाहसंति चेदपि भवति, किन्तु चर्थ्वम्तु अव अवसाने एवभवती अत्र अवसानम नास्ती अग्रे भका रहस्ती समहीता एक पदे नित्या नित्यम समहीता भवती अत्र अवसानम इती वक्तुम न शक्यते अपी चा खर वर्णाह नास्ती, चर्त्वस्य अपरम निमित्तम्तु भवती खरी चा खरी परे जलाम चर भवती यत्र खर वर्णाह नास्ती भखा रहा, अता हा चर्त्वस्य प्रसक्ति ही नास्ती लिडभ्याम एती तृती यह वर्णाह एव श्रू यते, लिहा लिडभ्याम लिढ़ियां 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 लि इति इदम परसम्यकं भवती पदांतरस्य हकारस्य होधाह इत्यनेन धत्वं भवती लिध सु जलाम जशोंते इत्यनेन धकारस्य जश्ट्वेक्रते लिध सु इति भवती। इदानीम अत्र सुत्रम पूर्वम अधीतम समर्तव्यम डःसी धुट हल सन्धी प्रकरने अस्माभिह द्रिष्टम् दात्परस्य सस्य धुड आगमह भवती विकल्पेन धकारात्परस्य सकारस्य धुट एति आगमहा धकारह आगमह सहा टित आगमह स्ति अतहा आध्यन्तव टकितव इत्यनेन प्रत्य यस्य आदव सकारस्य आदव धकारस्य योजनम भवति लीड ध सु इति भवति अस्य धकारस्य सकारे परे खरी च इत्यनेन चर्त्वं भवति सकारह खरवर्णह खरी परे जलाम चर इत्यनेन धकारस्य स्थाने चर्त्वे करते लीड त सु इति भवति इदानीम अयम तकारह पुनहा खरवर्णह अस्ति, तस्मिन परे पूर्वं विद्यमानस्य डकारस्यापी खरीच इत्यनेना चर्त्वं भवती, तदा लिट्चु इती रूपम, तकारहा ततह परम तकारह अस्ति, लिट्चु इती रूपम. धुडाग महा वैकल्पी कहा अस्ति, विकल्पेन धुट, यदा धुडाग महा नक्रियते, तदा साक्षाद लिट्चु इत्यस्ति, डकारस्या सकारे परे खरीच इत्यनेना चर्त्वं भवती, अता हा लिट्चु इती रूपम. सप्तमी बहुवचने रूपद्वयम लिट्चु लिट्चु प्रथमाईक वचने पी रूपद्वयम लिट्ट लिड्चु अन्यत्र सर्वत्रापी एकमेव रूपम भवती. यदी अजादी प्रत्य अहा तरही केवलम तत्र वर्ण मेलनम हकारस्य किम अपिकार्यम नास्ति, हलादी प्रत्य अहा अस्ति चेद, होड़हा इती धत्वे, जलाम जशोंते इती जश्त्वे, डकारह श्रुयते. अत्र होड़ह इत्यत्र हस्य धहस्यात पदांते जली च इती द्रिष्टम, सुबंत प्रकरणे सर्वत्रापी पदांतत्वादेव धत्वं सिध्यती. तरही जली इत्यस्य किम प्रयोजनम इत्य यदावयं चिन्तयामह, अन्यत्र विशिष्य यदावयं कृत्त प्रत्ययानाम अध्येनम कुर्मह, तिंग प्रत्ययानाम अध्येनम कुर्मह, तत्र जल्परकत्वस्य उदाहरणं लभ्यते. उदाहरणम अत्र लिख धातोहो अस्याईवा क्तप्रत्ययह यदा क्रियते, अत्र पदत्वं नास्ति, पदसम्या कुत्र भवती, स्वाधिशु, सुवजसित्यादी प्रत्यया नारभ्याईवा पदसम्या पूर्वस्य भवती, स्वाधि प्रत्यय भिन्नेशु, धातु भ् प्रत्ययम्, योजय 본 आउं, तत्र सुबंतस्य तिंगंतस्य ऐःवा पड़ सम्यां आँगंस्य पड़ शम्या नववती, अधा हापदान तः हकारःस्ती, जली परे तकारहा जल वरणहा अधा हा तस्मिन परे तत्र हकारःस्य एढ शेक्रते लीधग त इति भवती, अग्रे प्रक्रिया अस्ति लीढ इति अंतिमं रूपम भवती, लीढ त तत्र तकारस्य धकारा देशहा त स्यस्टुत्वं ढ्रलोपे पूर्वस्यदीर घोणहा इत्यादी वहूनी कार्याणी संती, किन्तु तत्र जली परे होडःहा इत्यनेन धत्वं द्र द्रश्टुम वयं शक्नुमह, एवम एव रुहुधा तो हो क्तिन प्रत्य यहा इराक्रियते, सोपिकृत्प्रत्य यहा, तत्रापी जली परे हकारस्य धकारा देशे, रुढ ती, अस्मादेव रुढ ही इति शब्दस्य निश्पत्य भवती, एवंच तेशु धली परे धक्त्व विधानस्य प्रयोजनम वयं द्रश्टुम शक्नुमह, सुबंत प्रकरनेतु सर्वत्र पदान्तत्वा देव धत्वं सिध्यति, तरही लिःधातो हो रूपाणी पूर्णानी पश्यामह, अत्रा सुप्रत्य यह, संबुद्धाव विशेशह नास्ति, चेदेव, विशिष्य तद्रूपम प्रदर्श्यते, यत्रा किमपी नोच्यते, तत्रा समानम रूपम इती, वयं उहितुम शक्नुमह, अत्रा सुप्रत्य यह, एव उभयत्रा, प्रतमा विभक्ताव व्यद्भवती, तदेव संबुद्धाव भवती, विशिष्य सूत् मस्ति चे देवा तत्र भेदहा द्रष्टुम शक्यते। अन्ते सुप्रत्यये धत्वं भवती जश्ट्वं भवती डसी धुट इती विकल्पेन धुडाग महा धुडाग महा न भवती चे लिट्चु इती रूपम। अन्यत्र अजादि प्रत्यये परे विशिष्य किमपिकारियं न भवती। अध्याधीतं मुलभागं पठा महा खोडः हस्य धहस्यात जली पदान तेच लिट्ट लिड लिहाव लिहाः लिडभ्याम लिट्चु लिट्चु अग्रिम पाठे वयं। दुह शब्दस्य रूपाणी कथं सिध्यंती इतिपश्यामह ये नाक्षर समामनाय मधिगम्य महेश्वरात क्रत्स्नम् व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिन ये नमह वाक्यकारं वररुचिं भष्यकारं पतंजलिं पाणि निम्सूत्रकारंच प्रणतोस्मि मुनित्रय नत्वा सरस्वतीम देवीम शुद्धां गुन्यांकरों म्यहं पाणिनीय प्रवेशाय लगुसिध्धांतकों मुदीम